Hello, good evening students, YouTube channel IndiaOldDays में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में द्वितीय आंग्ल-मराठा युद्ध के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा छात्रों, हमने जो भी आंग्ल, जितने भी आंग्ल-मराठा युद्ध हुए उनके बारे में संक्षिप्त तौर से पहले वाले वीडियो में पढ़ा था और फिर हमने एक वीडियो बनाया था, वो कल ही हमने एक वीडियो अपलोड किया है, वह है आपका प्रथम आंग्ल-मराठा युद्ध, जिसमें हमने विस्तृत तौर से आपको पढ़ाया था। ठीक है, तो देखिएगा जो प्रथम आंग्ल-मराठा युद्ध है उसका लास्ट स्टेप था सालबाई की संधि। और जो सालबाई की संधि कब हुई थी? 17 मई 1782 को अंग्रेजों और मराठों के बीच में। ठीक है, और इस संधि के अनुसार क्या होता है कि भाई जो ये अंग्रेज हैं इन्होंने राघोबा अर्थात रघुनाथ राव का साथ छोड़, छोड़ देने का आश्वासन दिया और मराठों ने उसे पच्चीस हजार रुपये मासिक पेंशन देना स्वीकार किया। और सालसेट बड़ौच को छोड़कर मराठा राज्य के अन्य सभी भूभागों से अंग्रेजों का अधिकार त्याग दिया अंग्रेजों ने अधिकार। और अंग्रेजों ने माधवराव द्वितीय को पेशवा और फतेह सिंह गायकवाड़ को बड़ौदा का शासक स्वीकार कर लिया। बड़ौदा के जिन भूभागों पर अंग्रेजों ने अधिकार कर लिया था उन्हें पुनः बड़ौदा के शासक को लौटा दिया। और जो सालबाई की संधि थी इसकी स्वीकृति के छह माह के अंदर हैदरअली जीते हुए प्रदेश लौटा देगा और वह पेशवा कर्नाटक के नवाब और अंग्रेजों के विरुद्ध युद्ध में सम्मिलित नहीं होगा। यदि हैदर, यदि हैदरअली इस समझौते के अनुसार कार्य नहीं करेगा तो महाजी हैदरअली के विरुद्ध अंग्रेजों का साथ देगा। ठीक है, और फिर क्या होता है कि इसी टाइम पे क्या होता है कि भाई जो ये आपका है कौन, हैदरअली, इसकी सात दिसंबर सत्रह सौ बयासी को हैदरअली की मृत्यु हो जाती है। और नाना फडणवीस है वह है बीस दिसंबर सत्रह सौ बयासी को इसकी सालबाई की संधि पर हस्ताक्षर कर देते हैं। और इस प्रकार से देखें तो अंग्रेजों और मराठों के बीच में मतलब बीस वर्षों तक शांति बनी रहती है। ठीक है, तो ये मतलब थोड़ा सा था जो प्रथम आंग्ल-मराठा युद्ध है उसके बारे में। और अब देखिएगा बीस वर्षों के बाद क्या होता है कि वेलेजली आता है गवर्नर-जनरल बनके, तो वेलेजली और द्वितीय मराठा युद्ध होता है। अब देखिएगा कि बात यह है कि जो वारेन हेस्टिंग्ज है ये है प्रथम आंग्ल-मराठा युद्ध में गवर्नर-जनरल था। ठीक है, फिर द्वितीय में और तृतीय आंग्ल-मराठा युद्धों में जो अंग्रेजी गवर्नर-जनरल है वह वेलेजली रहता है। और फिर चतुर्थ जो आंग्ल-मराठा युद्ध होता है उसमें वारेन हेस्टिंग्ज गवर्नर-जनरल होता है। कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लेते हैं। तो द्वितीय द्वितीय आंग्ल-मराठा युद्ध के समय अंग्रेज गवर्नर-जनरल भारत में कौन था? वह था आपका वेलेजली। तो देखिएगा जो वारेन हेस्टिंग्ज है वह अपने कार्यकाल की समाप्ति के बाद सत्रह सौ पचासी में इंग्लैंड चला जाता है। हेस्टिंग्स के बाद कई सारे अंग्रेज अधिकारी आते हैं, जैसे कि मैकफर्सन ने सत्रह सौ पचासी छियासी तक मतलब गवर्नर-जनरल के रूप में काम किया। सितंबर सत्रह सौ छियासी में कॉर्नवालिस गवर्नर-जनरल बनकर भारत आया। सत्रह सौ चौरासी में ब्रिटिश संसद ने पिट्स इंडिया एक्ट पारित कर दिया था, जिसमें यह स्पष्ट कर दिया गया था कि भारत में कंपनी देसी रियासतों के प्रति हस्तक्षेप की नीति का पालन करेगी। कॉर्नवालिस ने भारत में जहां तक संभव हो सका इस नीति का पालन भी किया और सत्रह सौ तिरानवे में वह वापस इंग्लैंड चला जाता है। सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में सर जॉन शोर को गवर्नर-जनरल के पद पर नियुक्त किया जाता है। उसने भी कॉर्नवालिस की नीति का अनुसरण किया। सत्रह सौ पचानवे हैदराबाद के निजाम व मराठों के बीच खदरा का युद्ध हुआ और इस अवसर पर निजाम ने अंग्रेजों से सहायता देने की प्रार्थना की, किंतु सर जॉन शोर ने अहस्तक्षेप की नीति के कारण निजाम को सहायता देने से इनकार कर दिया, जिसके परिणामस्वरूप निजाम मराठों से पराजित हुआ और उसे अपमानजनक संधि के लिए विवश होना पड़ा। सत्रह सौ अट्ठानवे में सर जॉन शोर को वापस इंग्लैंड बुला लिया जाता है और उसके स्थान पर लॉर्ड वेलेजली को गवर्नर-जनरल बनाकर भारत भेजा जाता है। और अब मैंने आपको बताया कि जो सालबाई की संधि हुई थी उसके बाद 20 वर्षों तक शांति बनी रही थी। इस अवधि में मराठा अपने अन्य शत्रुओं से निपटते रहे थे और नाना फडणवीस के नेतृत्व में उत्तरी और दक्षिणी भारत में मराठों का प्रभाव फैलने लगा। इस अवधि में महाजी सिंधिया की शक्ति में वृद्धि हुई और पेशवा की शक्ति का ह्रास होता है। पेशवा माधवराव द्वितीय के काल में नाना फडणवीस मराठा संघ का सर्वेसर्वा बन गया था। सत्रह सौ छियानवे में पेशवा माधवराव द्वितीय की मृत्यु हो जाती है और बाजीराव द्वितीय पेशवा की मनसब पर आ बैठता है। तो ये स्टोरी थी द्वितीय आंग्ल-मराठा युद्ध के प्रारंभ होने की। अब देखते हैं अपन द्वितीय आंग्ल-मराठा युद्ध के कारण। तो देखिएगा द्वितीय आंग्ल-मराठा युद्ध के क्या कारण थे। इसका महत्वपूर्ण कारण था मराठों में आपसी संघर्ष। तो पेशवा बाजीराव द्वितीय है वह अयोग्य था। तेरह मार्च 1800 को नाना फडणवीस की मृत्यु हो जाती है। जब तक नाना फडणवीस जीवित रहा उसने मराठों में एकता बनाए रखी, किंतु उसकी मृत्यु के बाद मराठा सरदारों में आपसी संघर्ष प्रारंभ हो गए। और मैंने आपको पहले भी बताया कि जो आपसी संघर्ष हैं वो मतलब आपके पतन की जड़ होती है। वो वो बात है कि भाई लोगों में एकता नहीं रहेगी, अपने संगठन के लोगों में फूट पड़ जाएगी, तो फिर जो शत्रु है वो तो उन पे आक्रमण करेगा और जीत भी हासिल करेगा। और यही चीज मराठों में हुई थी। दो मराठा सरदारों कौन कौन से, ग्वालियर का शासक दौलतराव सिंधिया और इंदौर का शासक जसवंत राय होलकर, इनके बीच इस बात पर प्रतिस्पर्धा उत्पन्न हो गई कि पेशवा पर किसका प्रभाव रहे। ठीक है, पेशवा बाजीराव द्वितीय निर्बल व्यक्ति था, अतः वह भी किसी शक्तिशाली मराठा सरदार का ही संरक्षण चाहता था, अतः वह दौलतराय सिंधिया के संरक्षण में चला गया। अब बाजीराव और सिंधिया ने होलकर के विरुद्ध संयुक्त मोर्चा बना लिया। होलकर के लिए यह स्थिति असहनीय थी, जिसके फलस्वरूप 1802 के प्रारंभ में सिंधिया व होलकर के बीच युद्ध छिड़ जाता है।
जब होलकर मालवा में सिंधिया की सेना के साथ युद्ध में व्यस्त था, पूना में पेशवा ने होलकर के भाई बिट्ठू जी की हत्या करवा दी। अतः होलकर अपने भाई का बदला लेने पूना की ओर चल पड़ा। पूना के पास होलकर ने पेशवा और सिंधिया की संयुक्त सेना को पराजित किया और एक विजेता की भांति पूना में प्रवेश किया। होलकर ने राघोबा के दत्तक पुत्र अमृत राव के बेटे विनायक राव को पेशवा घोषित किया। पेशवा भयभीत हो गया तथा भागकर बसीन, जो बंबई के पास अंग्रेजों की बस्ती थी, वहां पे चला गया। बसीन में उसने वेलेजली से प्रार्थना की कि वह उसे पुनः पेशवा बनाने में सहायता दे। वेलेजली भारत में कंपनी की सर्व सर्वोपरि सत्ता स्थापित करना चाहता था। मैसूर की शक्ति नष्ट करने के बाद अब मराठे ही उसके एकमात्र प्रतिद्वंद्वी रह गए थे। ठीक है, और वह मराठा राजनीति में हस्तक्षेप करने का अवसर ढूंढ रहा था। कौन? वेलेजली। पेशवा द्वारा प्रार्थना करने पर वेलेजली को अवसर मिल गया। वेलेजली ने पेशवा के समक्ष शर्त रखी कि यदि वह सहायक संधि स्वीकार कर ले तो उसे पुनः पेशवा बनाने में सहायता दे सकता है। पेशवा ने वेलेजली की शर्त को स्वीकार कर लिया और 31 दिसंबर 1802 को पेशवा और कंपनी के बीच बसीन की संधि हुई थी। ठीक है, और ये जो बसीन की संधि है इसकी शर्तें क्या क्या थी वो देखिएगा। सबसे पहले तो अपन देखते हैं बसीन की संधि हुई कब। तो बसीन की संधि है ये 31 दिसंबर 1802 ईस्वी को मराठों और वेलेजली के मध्य हुई थी। और बसीन की संधि की शर्तें देखिएगा। पेशवा अपने राज्य में 6000 अंग्रेज सैनिकों की एक सेना रखेगा तथा इस सेना के खर्चे के लिए 26 लाख रुपए वार्षिक आय का भूभाग अंग्रेजों को देगा। ठीक है, पेशवा ने अंग्रेजी संरक्षण स्वीकार कर भारतीय तथा अंग्रेजी पदातियों की सेना को पूना में रखना स्वीकार किया। पेशवा बिना अंग्रेजों की अनुमति के मराठा राज्य में किसी अन्य यूरोपियों को यूरोपियन को नियुक्ति नहीं देगा और न अपने राज्य में रहने की अनुमति देगा। एक तरह से देखें तो ये सहायक संधि यही होती थी कि भाई ये अब अंग्रेजों के अधीन ही रहेगा। पेशवा ने सूरत नगर कंपनी को दे दिया। पेशवा ने निजाम से चौथ प्राप्त करने का अधिकार छोड़ दिया और अपने विदेशी मामले कंपनी के अधीन कर दिए। पेशवा के जो निजाम और गायकवाड़ के साथ झगड़े हैं उन झगड़ों के पंच निपटारे का कार्य कंपनी को सौंप दिया। भविष्य में किसी राज्य के साथ युद्ध संधि अथवा जो भी पत्र व्यवहार है वह बिना अंग्रेजों की अनुमति के वह नहीं करेगा। ठीक है, तो देखिएगा जो बसीन की संधि है इसका क्या परिणाम निकला कि इस संधि के द्वारा पेशवा ने मराठों के सम्मान और स्वतंत्रता को अंग्रेजों के हाथों में बेच दिया, जिसे मराठा शक्ति की प्रतिष्ठा को भारी धक्का लगता है। और अब देखिएगा अंग्रेजों के लिए ये संधि अत्यधिक महत्वपूर्ण सिद्ध हुई। क्यों? क्योंकि इस संधि के बाद संपूर्ण भारत में कंपनी का राज्य स्थापित हो गया और वास्तव में इस संधि का महत्व आवश्यकता से भी अधिक मतलब निकला। इस संधि का सबसे बड़ा दोष तो यह था कि अब अंग्रेजों का मराठों से युद्ध होना निश्चित हो गया। क्यों? क्योंकि वेलेजली ने मराठों के जो आंतरिक झगड़े थे उनको तय करने का उत्तरदायित्व अपने ऊपर ले लिया था। वेलेजली ने कहा था कि इससे शांति तथा व्यवस्था बनी रहेगी, किंतु इसके परिणामस्वरूप सबसे व्यापक युद्ध हुआ, कोई शांति नहीं हुई। वेलेजली ने संधि का मतलब वेलेजली ने संधि के बारे में ये भी बताया कि भाई क्यों होनी चाहिए संधि, कि अंग्रेजों को मराठों के आक्रमण का भय था, किंतु जब मराठे स्वयं अपने पारस्परिक झगड़ों में उलझे हुए थे तब फिर अंग्रेजों पर आक्रमण करने का प्रश्न ही कहाँ उत्पन्न होता है, ठीक है ना भाई। वो तो पारस्परिक झगड़ों में अपने पारस्परिक झगड़ों में उलझे हुए थे, उनका अंग्रेजों की तरफ ध्यान ही नहीं था। लेकिन जो आपका वेलेजली है ये ब्रिटिश साम्राज्य के विस्तार के लिए मतलब व्याकुल था। वह मराठों को ऐसी संधि में उलझा देना चाहता था जिससे कि ब्रिटिश साम्राज्य का विस्तार निर्बाध रूप से होता रहे। अतः बसीन की संधि ने ब्रिटिश साम्राज्य के विस्तार के लिए अनुकूल परिस्थितियां भी पैदा करी थी, ठीक है। तो देखिएगा बसीन की संधि महत्वपूर्ण है। तो बसीन की संधि कब हुई? 31 दिसंबर 1802 ईस्वी को, और ये अंग्रेजों के पक्ष में थी पूरी की पूरी। इससे मराठों को और भी ज्यादा आघात पहुंचा था। अब देखिएगा आता आपका द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध का वर्णन देख लीजिए देख लीजिएगा। बसीन की संधि के बाद मई जून 1803 में बाजीराव द्वितीय को अंग्रेजों के संरक्षण में पुनः पेशवा बना दिया गया, किंतु बसीन की संधि से मराठा सरदारों के आत्मगौरव पर भारी आघात पहुंचता है, क्योंकि पेशवा ने मराठों की इज्जत और स्वतंत्रता बेच दी थी और मराठा सरदारों उसे सहन नहीं कर सके। अतः उन्होंने पारस्परिक वैमनस्य को भुलाकर अंग्रेजों के विरुद्ध एक होने का प्रयत्न किया। सिंधिया और भोंसले तो एक हो गए, किंतु सिंधिया व होलकर की शत्रुता थी वो ताजा थी। अतः उसने भी इस अंग्रेज विरोधी संघ में शामिल होने से इनकार कर दिया। इस प्रकार केवल सिंधिया व भोंसले ने अंग्रेजों के विरुद्ध सैनिक अभियान की तैयारी प्रारंभ कर दी। जब वेलेजली को इसकी सूचना मिली तो उसने 7 अगस्त 1803 को मराठों के विरुद्ध युद्ध की घोषणा कर दी और एक सेना अपने भाई आर्थर वेलेजली और दूसरी सेना जनरल लेक के नेतृत्व में मराठों के विरुद्ध भेज दी। आर्थर वेलेजली ने सर्वप्रथम अहमदनगर पर विजय प्राप्त की। उसके बाद अजंता व एलोरा के पास असाई नामक स्थान पर सिंधिया व भोंसले की संयुक्त सेना को पराजित किया। असीरगढ़ व अरगांव के युद्धों में मराठा पूरी तरह से पराजित हुए। अरगांव में पराजित होने के बाद 17 सितंबर 1803 को भोंसले ने अंग्रेजों से देवगढ़ की संधि कर ली। इस संधि के अंतर्गत भोंसले ने वेलेजली की सहायक संधि की सभी शर्तों को स्वीकार कर लिया। तो देवगढ़ की संधि कब हुई? 17 सितंबर 1803 को, ठीक है।
केवल एक शर्त, राज्य में कंपनी की सेना रखने संबंधी शर्त है, वह स्वीकार नहीं की और वेलेजली ने भी इस शर्त को स्वीकार न करने के लिए कोई ज्यादा जोर नहीं दिया। इस संधि के अनुसार कटक व वर्धा नदी के आसपास के क्षेत्र अंग्रेजों को दे दिए गए। इधर जनरल लेक ने उत्तरी भारत की विजय यात्रा प्रारंभ की। उसने सबसे पहले अलीगढ़ पर अधिकार किया, उसके बाद दिल्ली पर आक्रमण उस पर अधिकार कर लिया। फिर जनरल लेक ने भरतपुर पर आक्रमण कर उस पर अधिकार कर लिया। भरतपुर के शासक से सहायक संधि भी की। भरतपुर भरतपुर से वह आगरा की ओर बढ़ा तथा आगरा पर अधिकार किया। अंत में लासवाड़ी नामक स्थान पर सिंधिया की सेना पूरी तरह से पराजित हुई। अब सिंधिया ने भी अंग्रेजों से संधि करना उचित समझा, जिसके परिणाम स्वरूप 30 सितंबर 1803 को सुरजी अर्जुन गांव की संधि हो गई। ठीक है, तो सुरजी अर्जुन गांव की संधि कब हुई? 30 सितंबर 1803 को सिंधिया और अंग्रेजों के बीच में। सुर, सुरजी अर्जुन गांव की संधि के अनुसार सिंधिया ने दिल्ली, आगरा, गंगा यमुना का दोआब, बुंदेलखंड, भड़ोच, अहमदनगर का दुर्ग, गुजरात के कुछ जिले, जयपुर, जोधपुर अंग्रेजों के अधिकार में दे दिए। उसने कंपनी की सेना को भी अपने राज्य में रखना स्वीकार कर लिया। अंग्रेजों ने अंग्रेजों ने सिंधिया को पूर्ण सुरक्षा का आश्वासन दिया। सिंधिया और भोसले ने बसीन की संधि को भी स्वीकार कर लिया था। इन विजयों से वेलेजली बहुत ज्यादा खुश होता है और वह कहता है, उसने घोषणा की कि युद्ध के प्रत्येक लक्ष्य को प्राप्त कर लिया गया है और इससे सदैव शांति बनी रहेगी। किंतु वेलेजली का उद्घाटन कथन है वह ठीक नहीं निकला, क्योंकि शांति शीघ्र ही संकटग्रस्त हो गई। अब देखिएगा जो होलकर है इससे युद्ध करना पड़ता है। मराठा राज्य का प्रमुख स्तंभ होलकर, जो अब तक इन घटनाओं के प्रति उदासीन था, अर्थात उसने कोई भाग नहीं लिया था। सिंधिया वह भोसले के आत्मसमर्पण के बाद अंग्रेजों से युद्ध करने का निर्णय वह लेता है और अप्रैल 1804 में संघर्ष छिड़ गया। उसने सर्वप्रथम राजपूताना में कंपनी के मित्र राज्यों पर आक्रमण किया। ठीक है, तो जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया जो कंपनी है उसके जो मित्र राजा थे राजस्थान के, उन उनको वह उन पर वह आक्रमण करने का निश्चय करता है। वह अंग्रेजों के लिए चुनौती थी। अतः वेलेजली ने कर्नल मोनसन के नेतृत्व में एक सेना भेज दी। कर्नल मोनसन राजपूताना के भीतर घुस गया। होलकर ने कोटा के निकट मुकंदरा के दर्रे के युद्ध में मोनसन को पराजित किया तथा उसे आगा उसे आगरा की ओर लौटने को विवश कर दिया। उसके बाद होलकर ने भरतपुर आक्रमण करके वहां के शासक से संधि कर ली। यद्यपि भरतपुर के शासक ने अंग्रेजों से संधि तो कर ली थी, किंतु इस समय उसने अंग्रेजों की संधि को ठुकरा दिया। पहले इसने की थी संधि, लेकिन अब यह होलकर का साथ देख के ठुकरा देता है। होलकर का समर्थन उसने किया, किसने? भरतपुर के शासक ने। यहाँ से होलकर दिल्ली की ओर गया था, दिल्ली को चारों ओर से घेर लिया, लेकिन दिल्ली पर वह विजय प्राप्त नहीं कर सका।
दिल्ली पर होलकर के दबाव को कम करने के लिए अंग्रेजों ने जनरल मूरे को होलकर की राजधानी इंदौर पर आक्रमण करने भेजा। मूरे ने इंदौर पर अधिकार कर लिया। जब होलकर को इंदौर के पतन की सूचना मिली तो वह दिल्ली का घेरा उठाकर इंदौर की ओर रवाना हुआ। रास्ते में डीग नामक स्थान पर ब्रिटिश सेना से उसका भीषण संग्राम होता है, युद्ध होता है। उसके बाद फर्रुखाबाद में होलकर पराजित होता है और पंजाब की तरफ भाग गया। इस युद्ध में भी होलकर की शक्ति को पूरी तरह से नहीं कुचला जा सका। भरतपुर के शासक ने होलकर का समर्थन किया था, अतः जनरल लेक ने भरतपुर के दुर्ग को घेर लिया। जनरल जनरल लेक ने दुर्ग पर अधिकार करने के लिए 6 जनवरी से 21 फरवरी 1805 के बीच चार बार आक्रमण किए, किंतु उसे कोई सफलता नहीं मिली। अंत में अप्रैल 1805 में उसे भरतपुर के राजा से शांति संधि करनी पड़ी। तो ये क्वेश्चन भी कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि ऐसा कौन सा अधिकारी है जिसने भरतपुर पर चार बार आक्रमण किया था, वह है जनरल लेक, और फिर भी इसको शांति संधि ही करनी पड़ती है। यह है किले को नहीं भेद पाता है। जनरल लेक की यह भयंकर भूल थी कि वह व्यर्थ ही भरतपुर में उलझा रहा। यदि लगे हाथ होलकर से निपट लिया जाता तो भरतपुर तो स्वतः ही बाद में अंग्रेजों की अधीनता में आ जाता, किंतु उसकी मूर्खता से न तो होलकर की शक्ति को ही नष्ट किया जा सका और न भरतपुर भी पर ही अधिकार वह कर पाया। इस असफलता के कारण ब्रिटिश सरकार व बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स बड़े चिंतित हुए। इंग्लैंड के प्रधानमंत्री पिट ने भी वेलेजली की कटु आलोचना की। फलस्वरूप वेलेजली को त्यागपत्र देकर जाना पड़ा। ठीक है, तो देखिएगा मतलब इस प्रकार से एक बार कुछ वर्षों के लिए ये जो आपका आंग्ल मराठा जो Second Anglo-Maratha युद्ध है ये है बंद हो जाता है और कुछ दिनों की शांति हो जाती है। ठीक है, अब देखिएगा इसके बाद आता है आपका तृतीय आंग्ल-मराठा युद्ध। ठीक है, और इसके मतलब आगे वाले वीडियो में हम तृतीय आंग्ल-मराठा युद्ध के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। देखिएगा स्टूडेंट्स, ये जो टॉपिक हैं ये एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, अतः वीडियोस को आप ध्यान से देखें, एग्जाम में आपको बहुत हेल्प मिलेगी। हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।